गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Veena Sahay. मैंने लॉकडाउन में एक चैनल तैयार किया था ताकि घर में बैठे बच्चे साइंस की पढ़ाई हिंदी मीडियम से कर सके, है ना, और समझ सके। मैंने एट नाइन टेंथ तीनों क्लास के कुछ वीडियोस डाले हुए हैं, आप लोग उनको देखिएगा, पढ़िएगा, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। अभी मैं टेंथ क्लास का बायोलॉजी पढ़ा रही हूँ। तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, कंप्लीट होने वाले हैं। नाइन्थ चैप्टर थोड़ा सा बचा हुआ है, उसको मैं आज देख रही हूँ, आज करवा रही हूँ आप लोग को। ओके, तो आज हम लोग पढ़ेंगे बहुत सारा चीज हम लोग अनुवांशिकता में पढ़ चुके हैं। अनुवांशिकता क्या है, लक्षण क्या है, मेंडल का प्रयोग क्या है, मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है, मटर का पौधा का के बारे में मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट किया वो, तो बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग इस चैप्टर के कर चुके हैं। अब हम लोग थोड़ा सा जाति उद्भव और जैव विकास के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आ, इसके पहले तीन क्वेश्चन था, one two three, page number one sixty five में वो मैंने करवा दिया था। बाघों की संख्या में कमी, ये क्वेश्चन और ये वन टू थ्री। अभी मैं स्टार्ट कर रही हूँ जाति उद्भव। जाति उद्भव कैसे हुआ और क्या है। तो अभी तक हमने जो कुछ भी समझा वह सूक्ष्म विकास था, है ना। इसका अर्थ है कि यह परिवर्तन बहुत छोटे हैं, यद्यपि महत्वपूर्ण है। छोटे हैं लेकिन महत्वपूर्ण है। फिर भी ये विशिष्ट स्पीसीज की समष्टि के सामान्य लक्षणों में परिवर्तन लाते हैं, सामान्य लक्षणों उनके स्वरूप में परिवर्तन लाते हैं, परंतु इससे यह नहीं समझा जा सकता है कि नए स्पीसीज का उद्भव किस प्रकार होता है, नए जाति का उद्भव किस प्रकार होता है। यह तभी कहा जा सकता है जबकि भृंगों का यानी कि बेटल्स का यह समूह जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, दो भिन्न समष्टियों में बट जाए तो आपस में जनन करने में असमर्थ हो, आप बट भी जाए और आपस में जनन करने में असमर्थ हो, जब यह स्थिति उत्पन्न हो जाती है तब हम उन्हें दो स्वतंत्र स्पीसीज कह सकते हैं, है ना। तब उन्हें हम दो स्वतंत्र अलग-अलग स्पीसीज हम लोग उसको कहेंगे। कब? जब दो भिन्न समष्टियां मतलब दो जाति में दो स्पीसीज में बट जाए दो और आपस में जनन करने में असमर्थ हो, तब हम समझेंगे कि अलग-अलग स्पीसीज हुए, तब ये स्थिति उत्पन्न होगी और हम उन्हें दो अलग-अलग स्पीसीज मानेंगे या स्पीसीज कहलाएंगे। तो क्या हम उन कारणों का विस्तारण करें जिनका जिक्र हमने ऊपर किया है और स्पीसीज की उत्पत्ति के सिद्धांत को समझने का प्रयास करेंगे। वे क्या होगा कि वे झाड़ियां जिनमें बेटल्स भोजन के लिए निर्भर रहते हैं, करते हैं और एक पर्वत श्रृंखला के बृहद क्षेत्र में फैल जाए, ठीक है, उनका बहुत ज्यादा समष्टि उनका फैल जाए और परिणामतः समष्टि का आकार भी विशाल हो जाए, उनकी संख्या बहुत अधिक हो जाएगी, उनका आकार काफी विशाल हो जाएगा, संख्या अधिक हो जाएगी। परंतु व्यष्टि भृंग अपने भोजन के लिए जीवन भर अपने आसपास की कुछ झाड़ियों पर ही निर्भर करते हैं, है ना। वो कहाँ रहेंगे? झाड़ियों पर ही निर्भर करते हैं, वे बहुत दूर नहीं जा सकते हैं। उसी के आसपास वे झाड़ी में भोजन के लिए निर्भर रहेंगे और वहीं रहेंगे। अतः बेटल्स की इस विशाल समष्टि के आसपास उप समष्टि होगी, क्योंकि नर एवं मादा भृंग जनन के लिए आवश्यक है। अतः जनन प्रायः इन उप समष्टियों के सदस्यों के मध्य ही होगा। हाँ, कुछ साहसी भृंग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं, अथवा कौवा एक भृंग को एक स्थान से उठाकर बिना हानि पहुंचाए दूसरे स्थान पर छोड़ देता है, तो दोनों ही स्थितियों में अप्रवासी भृंग स्थानीय समष्टि के साथ ही जनन करेगा। यहाँ पर क्या है कि जब भी जनन होगा तो मेल और फीमेल बेटल दोनों रहेंगे तभी होगा, है ना। तो यदि इन उप समष्टियों के सदस्यों के मध्य ही होगा तो कुछ साहसी भृंग मतलब कुछ बैटल उसमें से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं, या फिर मान लीजिए किसी कौवा के द्वारा या कोई भी और पक्षी के द्वारा या किसी तरह से वो उस स्थान से हटकर उठ उठाकर बिना हानि पहुंचाए वो दूसरे स्थान पर चला जाता है, दूसरे स्थान पर रह जाता है। तो दोनों ही स्थितियों में अप्रवासी भृंग जो बेटल जो है वह स्थानीय समष्टि के साथ जनन करेगा। तो परिणामतः क्या होगा कि अप्रवासी बेटल के जीन्स नए समष्टि में प्रविष्ट हो जाएंगे। फिर वहां क्या हो जाएगा, जब वहां रिप्रोडक्शन होगा नए जगह पर नए स्थानीय समष्टि के साथ रिप्रोडक्शन होगा तो वहां भी नए समष्टि बन जाएंगे, एक नया समष्टि तैयार हो जाएगा।
तो इस प्रकार जीन प्रवाह, इसको हम लोग कहते हैं जीन प्रवाह। तो इस प्रकार जीन प्रवाह उन समष्टियों में होता है, होता रहता है जो आंशिक रूप से अलग अलग हैं, है ना। आंशिक रूप से अलग अलग है तब उनमें जीन प्रवाह हो सकता है या होता है, परंतु पूर्ण रूपेण अलग नहीं हुए हैं, नहीं हुए। पूर्ण रूपेण अलग होगा तो हो सकता है कि जनन करने की क्षमता नहीं रहेगी, है ना। इसलिए ये आंशिक रूप से ही थोड़ा अलग रहते हैं, पूर्ण रूपेण अलग नहीं। परंतु यदि इस प्रकार की दो उपसमष्टियों के मध्य एक विशाल नदी आ जाए, दो उपसमष्टियों के बीच एक विशाल नदी आ जाए, तो दोनों समष्टियाँ और और अधिक पृथक हो जाएगी, और भी अलग अलग हो जाएगी। उस नदी के इस पार और कुछ उधर तो और भी अलग अलग हो जाएँगी। तो दोनों के मध्य जीन प्रवाह का स्तर और भी कम हो जाएगा, है ना। अब तो बीच में एक नदी आ जाएगा तो बेटल भी उधर नहीं जा सकता, उधर वाले इधर नहीं आ सकते, तो क्या होगा, दोनों के बीच जीन प्रवाह का स्तर और भी कम हो जाएगा। उत्तरोत्तर पीढ़ियों में आनुवंशिक विचलन प्रत्येक उप समष्टि में विभिन्न परिवर्तनों का संग्रहण हो जाएगा और भौगोलिक रूप से विलग इन समष्टियों में प्राकृतिक चयन का तरीका भी भिन्न होगा। उदाहरण के लिए कह सकते हैं कि एक उप समष्टि की सीमा में उकाब यदि चील द्वारा कौवे समाप्त हो जाते हैं, है ना, उप समष्टि की सीमा में चील द्वारा यदि कौवे समाप्त हो जाते हैं, परंतु दूसरी उप समष्टि में यह घटना नहीं होती है जहाँ पर कौवों की संख्या बहुत अधिक है। तो परिणामतः पहले स्थान पर बेटलों का रंग, बेटलों का हरा रंग लक्षण, हरा रंग का प्राकृतिक चयन नहीं होगा, जबकि दूसरे स्थान पर इनका चयन होगा। तो बेटल की इन पृथक उपसमष्टियों में आनुवंशिक विचलन एवं प्राकृतिक चयन के संयुक्त प्रभाव के कारण प्रत्येक समष्टि एक दूसरे से अधिक भिन्न होते जाते हैं, है ना, एक दूसरे से भिन्न होते जाते हैं। जब भी संभव होता है, जब भी संभव है कि अंततः इन समष्टियों के सदस्य आपस में एक दूसरे से मिलने के बाद भी अंतर्जनन में असमर्थ हो। यह भी संभव है कि इन समष्टियों के सदस्य, मतलब ये जो प्रजाति के जो सदस्य होंगे, वे आपस में एक दूसरे से मिलने के बाद भी अंतर्जनन में असमर्थ होंगे। तो अनेक तरीके हैं जिनके द्वारा यह परिवर्तन संभव है, है ना। तो इस तरह से जो होता है, तो यहाँ पर क्या होगा कि नया नया समष्टि का उद्भव होता जाएगा, नए नए में नए समष्टि तैयार हो जाएंगे। तो अनेक तरीके हैं जिनके द्वारा यह परिवर्तन संभव है। यदि डीएनए में यह परिवर्तन पर्याप्त है, जैसे गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन आना, तो दो समष्टियों के सदस्यों की जनन कोशिकाएं युग्मकों का संलयन करने में असमर्थ हो सकती हैं। अथवा संभव है कि ऐसी विभिन्नता उत्पन्न हो जाए जिससे हरे रंग की फीमेल बेटल जो है सो लाल रंग के नर बेटल के साथ जनन की क्षमता ही खो दे, वह केवल हरे रंग के ही नर भृंग के साथ जनन कर सकती है। तो यह हरे रंग के प्राकृतिक वर्ण के लिए एक अत्यंत दृढ़ परिस्थिति है। अब यदि ऐसी हरी मादा भृंग दूसरे समूह के लाल नर से मिलती है तो उसका व्यवहार ऐसा होगा कि जनन न हो, परिणामतः भृंगों की नई स्पीसीज का उद्भव होगा। उससे क्या हो जाएगा कि नई नई स्पीसीज का उद्भव होगा। यहाँ पर एक बार फिर हम लोग समझते हैं, अनेक तरीके हैं जिनके द्वारा यह परिवर्तन संभव है ना, अलग-अलग समष्टियों का उद्भव होना, अलग-अलग जाति का उद्भव होना। तो यदि डीएनए में डीएनए में यह परिवर्तन पर्याप्त है, जैसे गुणसूत्रों की संख्या में गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन, तो दो समष्टियों के सदस्यों की जनन कोशिकाएं यानी कि युग्मक संलयन करने में असमर्थ हो सकती है। जैसे गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन होगा तो जनन कोशिकाएं युग्मक जो है, गैमेट्स जो है, वह संलयन करने में असमर्थ हो सकती है। अथवा संभव है कि ऐसी विभिन्नता उत्पन्न हो जाए कि हरे रंग की हरे रंग के जो बेटल है, फीमेल बेटल, वह लाल रंग के मेल बेटल के साथ जनन की क्षमता ही खो दे। अब वो केवल हरे रंग के ही नर भृंग के साथ जनन कर सकती है।
तो ऐसा भी हो सकता है, तो ऐसा होगा तो फिर वो एक अलग जाति हो जाएगा, फिर ये एक अलग जाति हो जाएगा। तो यह हरे रंग के प्राकृतिक वर्ण के लिए एक अत्यंत दृढ़ परिस्थिति है। अब यदि ऐसी हरी मादा भृंग दूसरे समूह के लाल नर से मिलती है तो उसका व्यवहार ऐसा ही होगा कि जनन न हो। तो परिणामतः क्या होगा कि भृंगों की फिर भृंगों की नई स्पीसीज का उद्भव होता है। इसी में भृंगों की नई स्पीसीज का उद्भव होता है। इस तरह विभिन्नताएँ होती हैं और कुछ परिवर्तन होते हैं, <clears throat> DNA में परिवर्तन होते हैं। <clears throat> तो इस तरह की जो <clears throat> तो ऐसी स्थिति में नए स्पीसीज का विकास होता है, उद्भव होता है। ठीक है, अब है क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि वे कौन से कारक हैं जो नई स्पीसीज के नए स्पीसीज के उद्भव में सहायक है, है ना। वे कौन से कारक हैं जो नए स्पीसीज के उद्भव में सहायक है? तो इसमें है कई कारण है, कारक जो नए स्पीसीज के जन्म में सहायक है। सबसे पहले तो एक शारीरिक लक्षणों में परिवर्तन आना, शारीरिक लक्षणों में परिवर्तन आना। और अभी मैंने तुरंत कहा कि क्रोमोजोम्स की संख्या में परिवर्तन है ना, यहाँ पर क्रोमोजोम्स की संख्या में परिवर्तन आना। तो क्रोमोजोम्स की संख्या में परिवर्तन आना यानी कि कम होना या अधिक हो जाना, इस पर भी नई जाति का उद्भव होना संभव रहता है। विभिन्नताएँ जिसमें जनन की क्षमता न हो, है ना, जनन की क्षमता न हो तो उससे भी नई स्पीसीज का विकास होगा। और आनुवंशिक विचलन व प्राकृतिक वरण, है ना, भृंगों की इन पृथक उपसमष्टियों में आनुवंशिक विचलन एवं प्राकृतिक वरण मतलब प्राकृतिक चयन के संयुक्त प्रभाव के कारण भी प्रत्येक समष्टि एक दूसरे से अधिक भिन्न होती है। तो ये हुआ चार पॉइंट की शारीरिक लक्षणों में परिवर्तन। शारीरिक लक्षणों में परिवर्तन फर्स्ट, सेकंड क्रोमोजोम्स की संख्या में कमी या बेसी होना, थर्ड पॉइंट विभिन्नताएँ जिनमें कि रिप्रोडक्शन की क्षमता न हो, चौथा आनुवंशिक विचलन व प्राकृतिक वरण, प्राकृतिक चयन, उनके कारण भी नए समष्टियों का उद्भव होता है। और डीएनए में यह परिवर्तन अधिक पृथक होने पर क्रोमोजोम्स के स्वभाव में ऐसे परिवर्तन हो सकते हैं कि दो सदस्यों की जनन कोशिकाएँ संलयन करने में असमर्थ हो जाएँ। परिणामतः एक नई स्पीशीज का उद्भव होगा। अभी मैंने तुरंत बतलाया है कि कोशिकाएँ संलयन करने में असमर्थ हो जाती है ना। यदि डीएनए में परिवर्तन पर्याप्त हो तो गुणसूत्रों की संख्या में कम या बेसी होगा, तो दो समष्टियों के सदस्यों के बीच जो गैमेट्स है, युग्मकों है, वो संलयन करने में ही असमर्थ हो सकती है, है ना। वो संलयन करेगा ही नहीं, असमर्थ हो सकती है। अब इस कारण क्या होगा, नई जाति असमर्थ हो जाएँगे और फिर परिणामतः एक नई जाति का उद्भव हो जाएगा, नई स्पीशीज का। ठीक है, तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन है, क्या भौगोलिक पृथक्करण स्वपरागित स्पीशीज के पौधों के जाति उद्भव का प्रमुख कारण हो सकता है या नहीं? यदि है तो क्यों और नहीं तो क्यों नहीं? भौगोलिक पृथक्करण स्वपरागित, स्वपरागित तो जो सेल्फ पॉलिनेशन हुआ, खुद परागित होना, स्पीसीज के पौधों के जाति उद्भव का प्रमुख कारण हो सकता है, क्यों या क्यों नहीं? तो यहाँ होगा कि हाँ, जाति उद्भव का प्रमुख कारण हो सकता है। भौगोलिक पृथक्करण स्वपरागित स्पीसीज के पौधों के जाति उद्भव का जाति उद्भव का प्रमुख कारण है, प्रमुख कारण हो सकता है, लेकिन स्वपरागित स्पीसीज के पौधों में विभिन्नताएँ यानी कि वेरिएशन कम होती है। ठीक है, स्वपरागित जो स्पीसीज के जो पौधे होंगे, सेल्फ पॉलिनेशन वाले जो पौधे होंगे, उनका विभिन्नता, उनकी विभिन्नताएँ बहुत कम होती है, उनमें विभिन्नताएँ नहीं आती है, है ना, उनमें वेरिएशन नहीं होता है। तो विभिन्नता का मुख्य कारण है डीएनए की प्रकृति में बदलाव आना, है ना। विभिन्नता का कारण क्या होता है? जब डीएनए की प्रतिकृति में, डीएनए की कॉपी में बदलाव आता है, जब बदलाव आना होता है, उसकी प्रतिकृति में बदलाव होता है, तभी विभिन्नताएँ होती हैं जातियों में, तभी विभिन्नताएँ होती हैं, वरना नहीं। तो स्वपरागित स्पीसीज के पौधों में विभिन्नताएँ कम होती है। तो पौधों में भी दो प्रकार के लक्षण पाए जाते हैं, एक जननकीय और दूसरा भौतिक लक्षण। पौधों में भी दो प्रकार के लक्षण पाए जाते हैं, जननकीय तथा भौतिक लक्षण। तो जननकीय लक्षण गुणसूत्रों की संख्या एवं आकृति को बनाए रखता है, जनन किया यानी कि वो लक्षण जो है जनन के लक्षण व गुणसूत्रों की संख्या एवं आकृति को बनाए रखता है। परंतु भौगोलिक, भौतिक लक्षण भौतिक लक्षण जो है, बाहरी जो उसका बनावट है वो भौगोलिक परिस्थितियों से प्रभावित होते हैं। भौतिक लक्षण भौगोलिक परिस्थितियों से प्रभावित होते हैं। इस प्रकार भौतिक लक्षणों में भिन्नता स्वयं परागित पौधों में विभेदन का प्रमुख कारण होता है। भौतिक लक्षणों में भिन्नता स्वयं परागित पौधों में विभेदन का प्रमुख कारण होता है। तो ये हो गया सेकेंड क्वेश्चन। इसका मेन यही हुआ कि जब तक डीएनए में कोई वेरिएशन नहीं होता है, डीएनए क्रोमोसोम्स में जब तक की प्रतिकृति में कोई बदलाव आना नहीं होता है तो हमारे में विभिन्नताएं भी नहीं होगी, विभिन्नताएं कम होगी। किसमें? तो स्वपरागित स्पीशीज के पौधों में। ठीक है, स्वपरागित पौधों के स्पीशीज में विभिन्नताएं कम होगी। थर्ड क्वेश्चन है, क्या भौगोलिक पृथक्करण, क्या भौगोलिक पृथक्करण अलैंगिक जनन वाले जीवों के जाति, जीवों के जाति उद्भव का प्रमुख कारक हो सकता है? क्यों या क्यों नहीं? क्या भौगोलिक पृथक्करण अलैंगिक जनन वाले जीव, यानी कि जो जीव एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं, एकल जीव वाले, तो वो जीवों के जाति उद्भव का प्रमुख कारण हो सकता है या नहीं? या हो सकता है तो क्यों हो सकता है और नहीं हो सकता है तो क्यों नहीं हो सकता है? तो इसका आंसर है नहीं। भौगोलिक पृथक्करण अलैंगिक जनन वाले जीवों के जाति उद्भव का प्रमुख कारण नहीं हो सकता है, है ना, प्रमुख कारण नहीं हो सकता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने वाले जीव एकल जीव होते हैं, वो एक लिंगी होते हैं, तो इसलिए इनमें विभिन्नताएं बहुत कम होती हैं। अलैंगिक जनन जो करते हैं एक जीव, उनमें विभिन्नताएं बहुत कम देखने को मिलती है। और अलैंगिक जीवों में भौगोलिक पृथक्करण के कारण, भौगोलिक पृथक्करण के कारण नई जाति का उद्भव नहीं हो सकता है। भौगोलिक पृथक्करण के कारण नई जाति का उद्भव नहीं हो सकता है, क्योंकि इनको भौगोलिक तौर पर पृथक किया जाए तो भी ये उस स्थान पर अपने ही जैसे जीव को जन्म देंगे।
इनके साथ ये है, अलैंगिक जीव करने वाले जीवों के साथ जो एकल जीव है, जो यूनिसेक्सुअल है, उनके साथ क्या है कि यदि भौगोलिक पृथक्करण के तौर पर इन लोगों को अलग किया भी जाए, पृथक किया भी जाए, तो वे उस स्थान पर अपने ही जैसे जीव को उत्पन्न करेंगे, है ना। ये ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आप लोग याद रखिएगा। अलैंगिक और लैंगिक जनन में यही सबसे बड़ा अंतर है, उनमें विभिन्नताएँ बहुत कम होती है। ये अपने ही जैसे जीव को उत्पन्न करते हैं, चाहे इन्हें भौगोलिक स्तर पर इन्हें कहीं भी पृथक किया जाए। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने वाले जीव तो एकलिंगी होते हैं, अर्थात इनमें मेल और फीमेल का जनन का अंग पृथक पृथक नहीं होती है, इसलिए इनके गुणसूत्र का मिश्रण संभव नहीं है। ठीक है, चूंकि ये अलग-अलग है और इनके अलग-अलग अंग भी नहीं है, तो पृथक पृथक नहीं हो, हो सकते हैं, इसलिए इनके गुणसूत्र का मिश्रण भी संभव नहीं है और अपने ही जैसे जीव को ये उत्पन्न करेंगे। तो ये हो गया वन टू थ्री, ये क्वेश्चन कंप्लीट है ना। अब है विकास एवं वर्गीकरण। ये तीनों क्वेश्चन में फिर जैसे आप लोग को रीडिंग लगाने में समझ में नहीं आएगा तो आप लोग जरूर पूछिएगा। आप लोग कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, आप कभी भी पूछ सकते हैं, ठीक है। और आइकन बेल भी प्रेस कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी, है ना। तो अभी मैं सोच रही हूँ कि आ, ये तीनों क्वेश्चन थोड़ा ये है टिपिकल टाइप का है, लेकिन हार्ड नहीं है, आ, समझने से फिर सब हल्का लगने लगेगा, है ना। तो इसको आप लोग रीडिंग लगाइए, पढ़ते रहिए, ठीक है। चलिए, ओके, बाय, थैंक यू।